हेलो फूडीज, तो आज मैं इतना अनोखा halwa लेके आई हूँ जो ना तो आपने देखा होगा और ना ही खाया होगा। तो फिर देर किस बात की, आज मैं आपको बहुत ही स्पेशल halwa की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, बहुत ही टिप्स और ट्रिक्स के साथ। साथ ही साथ वीडियो के एंड में मैं आपको एक और Ingredients बताऊंगी, अगर आप वो इसमें ऐड कर देंगे तो इसका जो स्ट्रेचिनेस है इस halwa की बिल्कुल कराची halwa के जैसी हो जाएगी। और कराची halwa जैसी स्ट्रेचिनेस वाला halwa कैसे बनाते हैं वो टिप्स एंड ट्रिक्स आज आपको पता चलने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 150 ग्राम STRAWBERRIES। अभी STRAWBERRIES का सीज़न है, अगर आप नहीं है तो आप क्या करें, strawberry क्रश भी ले सकते हैं या फ्रोजन strawberry. साथ के साथ मैंने 100 ग्राम मतलब आधा कप पानी लिया है, दोनों को मिला के एक प्यूरी बनाई और प्यूरी बना के इसको अच्छे से करना है सीव। सीव इसलिए करना है क्योंकि जो स्मूथ सा halwa बनेगा उसमें कोई चंकीनेस नहीं होनी चाहिए, बट टेस्ट बहुत अच्छा होना चाहिए। तो इस तरह से मैं ये halwa में जो भी हमारा प्यूरी और water है इसको अच्छे से सीव करके एक जूस जैसा हमने बना लिया है। अब मैं बनाऊंगी इसका halwa. तो यहाँ पे मैंने थोड़ा पानी और डाला है, लाइक 200 ग्राम पानी पड़ गया और साथ के साथ मैं sugar के साथ भी 200 ग्राम water and 300 gram sugar दोनों को मिक्स कर रही हूँ और इसको डाल दूंगी। मतलब आप एक कप, एक कटोरी की भी हेल्प ले सकते हैं, जहाँ पे मैं 200 ग्राम बोली वहाँ पे एक कप, ठीक है। तो उस तरह से आप अपनी कटोरी और कप की हेल्प से भी इसको बना सकते हैं आसानी से। तो sugar और water का गोल भी मैंने इसके अंदर डाल दिया और अब मैंने क्या किया, 100 ग्राम मतलब आधा कप पानी लिया और उसमें, अ, 35 ग्राम या आधा कप cornflour या araroat कुछ भी लेंगे और इस तरह की एक स्लरी हम इसको बना लेंगे। तो गाइज अगर आप ये halwa की रेसिपी पहली बार देख रहे हैं strawberry halwa की, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने सिटी का नाम ज़रूर शेयर करें जिससे कि मैं आपको thanks बोल सकूं। तो यहाँ देखिए मैंने क्या किया, sugar water का घोल बनाया, उसमें थोड़ा सा strawberry का, आ, कलर मतलब pink colour डाला और जैसे ही बॉयल आना शुरू हो जाएगा आपको जो स्लरी बनाई है आपने cornflour की और water की, उसको धीरे-धीरे करके ऐड करना है। टोटल हमने इस रेसिपी के अंदर 500 ग्राम या आप कहिए 2.5 कटोरी या 2.5 कप पानी लिया है और 1.5 कप sugar ली है, अगर कप की बात करें तो आधा कप cornflour लिया है। तो इस तरह से भी आप मेजर करके इसको बना सकते हैं। अब जो सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है वो आती है halwa बनाते समय। बहुत ही स्लो हीट पे धीरे-धीरे इसको कुक करना है। जैसे ही देख रहे हैं आप साइनी होना शुरू हो गया है, हम इसमें डालना शुरू करेंगे ghee, क्योंकि ghee के बिना तो halwa कभी भी नहीं बनता है।
टोटल मैं 100 ग्राम तक घी इसके अंदर डालूँगी और मैंने यहाँ पे चॉप्ड किए हुए pista भी डाल दिए हैं। तो अगर आप pista डालना चाहें, आलमंड्स डालना चाहें, कुछ भी नट्स आप इसमें डाल सकते हैं। इवन आप कोई भी सीड्स भी डाल सकते हैं, मस्क मेलन सीड्स वगैरह भी बहुत अच्छे लगते हैं। जैसे ही थिक होना शुरू हो गया है, मैंने यहाँ पे टू tea spoon तक मतलब एक लेमन का जूस इसमें डाला है। और अगर आप चाहें तो लेमन का जूस थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं, क्योंकि एक फ्रूट halwa में जो एक टेस्ट होता है ना, वो लेमन का बहुत अच्छे से आने वाला है। कलर मुझे कम लगा क्योंकि मेरा water कलर है, मैंने कुछ ड्रॉप्स और डाल दिए। साथ के साथ घी डालती जा रही हूँ। यहाँ आप देख रहे हैं मेरा 6.5 मतलब एक चौकोर टिन है, अगर नहीं हो तो आप प्लेट में भी इसे सेट कर सकते हैं। उसको मैंने बटर पेपर लगा के ग्रीस करके रखने वाली हूँ। तो थोड़ा थोड़ा घी डाल के स्लो स्लो हीट पे इसको कुक करना है। टाइम बहुत लगेगा, लाइक 40 टू 50 मिनट आपको लग सकते हैं। जितना आप स्लो बनाएँगे उतना ही अच्छा होगा। अच्छा क्यों होगा वो मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। तो देखिए एक Ingredients मैं आपको वो भी बताऊँगी जिससे कि कराची halwa जैसी इसकी स्ट्रेचिनेस और टेस्ट भी आएगा इसके अंदर। और वो क्यों आता है कराची halwa वाला, वो एक आ, उसके लिए हमें क्या करना होता है वो मैं आज आपको शेयर करने वाली हूँ। तो ठीक है, देखिए मैंने घी डाला और यहाँ पे काजू भी अच्छे से फ्राई करके डाल दिए। तो घी की क्वांटिटी आप थोड़ी बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, जब तक कि घी आपके इस हलवे में से ऊजा आउट ना करना शुरू कर दे तब तक आप घी डालते रहिए थोड़ा थोड़ा करके। तो देखिए कैसे एकदम सिल्की सा स्मूथ सा जो है halwa बन रहा है। और आप देखिए पैन में इस तरह से जब हम मैं चला रही हूँ तो एकदम से क्लीन पैन को छोड़ा है, मतलब ये काफ़ी हद तक बन चुका है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये halwa रेडी हो गया है। तो इस तरह से मैं थोड़ा सा दो तीन मिनट और कुक करूँगी। मुझे कुक करते करते चालीस मिनट हो गए हैं और स्लो हीट पे आपको करना है। अगर आप तेज़ हीट पे करेंगे तभी भी बन जाएगा, बट उसमें जो कमी रह जाएगी वो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। तो ये देखिए मैं बिल्कुल नॉन स्टॉप चला रही हूँ जिससे कि इसकी स्मूथनेस का जो टेक्सचर है एकदम से परफेक्ट निकल के आए। तो ये देखिए कितना मस्त लग रहा है, halwa मेरा बन चुका है। हमें बहुत ज़्यादा टाइट या ओवर कुक करने की ज़रूरत नहीं है, बस सीधे सीधे मैं इसमें पैन में डाल दूंगी। आप देख सकते हैं कितना पतला सा है, लेकिन ये बहुत अच्छे से सेट होगा और बहुत ही प्रॉपरली इसको कुक किया गया है। टैप कर देंगे और टैप करने के बाद हम इसको एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ देंगे या बाहर भी इसको छोड़ सकते हैं आसानी से। अब ऊपर से थोड़े से नट्स मैं और डाल रही हूँ। और जी हमारा ये जो strawberry halwa है ना, आप कभी भी एक अच्छे से फेस्टिवल पे बनाइए और शेयर कीजिए, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ देखिए मैं इसको रिमूव कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने नाइफ से स्क्रैप आउट कर लिया और आराम से इसको हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितना प्यारा सा सेट होके निकल के आया है। अब इसको हम ट्रिम कर लेंगे, दोनों साइड से इसका टेक्सचर देख सकते हैं और किसी भी मनपसंद आकार में इसको कट कर सकते हैं।
आपको ज़रूरी नहीं है स्क्वायर, ट्रायंगल, हार्ट, कुछ भी शेप में इसको बहुत इजीली कट कर सकते हैं, वो मैं आपको कट करके दिखाने वाली हूँ। अब एक Ingredients मैंने नहीं डाला है, बट अगर आप बेकर हैं और आप यूज़ करते हैं तो डालेंगे तो उससे टेस्ट उसका टेक्सचर और ज़्यादा स्ट्रेचीनेस के साथ आएगा, वो मैं अभी आपको बता दूंगी। और अगर आप बेकर हैं तो आपने ज़रूरी यूज़ किया होगा। तो यहाँ देखिए मैंने शेप्स बना लिए और ये देखिए मज़ेदार सा हमारा हार्ट शेप का भी halwa, स्क्वायर शेप का भी हमारा strawberry halwa बन के रेडी है। तो जो मैं आपको Ingredients बता रही थी वो है लिक्विड ग्लूकोज, दो बड़े चम्मच बाद में डाल के चलाते हुए बनाएंगे तो स्ट्रेचिनेस और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। दूसरी बात है, इस halwa को बहुत स्लो स्लो बनाएंगे तो ये स्ट्रेचिनेस इसमें बहुत अच्छी आएगी। तो दोनों टिप्स आपको फॉलो करना है, स्लो हीट पे कुक करना है और अगर लिक्विड ग्लूकोज आपके पास है तो आप उसे इसमें डाल दीजिए। और ये देखिए कितना मस्त halwa है, टेस्ट उसका क्या ही कहने, बहुत ही मस्त है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। फुल रेसिपी मैंने यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से आप इसे ले सकते हैं। तो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ मैंने रेसिपी शेयर कर दी है, बनाइए, खाइए। Thank you for watching.